पिलातुस और उसी बात पर पिलातुस ने किया वहां तीन चीजे हैं जो आप उसके साथ कर सकते हैं पिलातुस ने उन तीन चीजों की कोशिश की और वो चुक गया तीन जो जनाएं जिसे आप काम में लाने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन यह कभी काम नहीं करेंगी पिलातुस ने उसे अपने हाथों से हटाने की कोशिश की लेकिन जब एक बार आपके हाथों पे रखा जाता है तो यह आपके हाथों पर होता है पिलातुस ने तीन अलग-अलग तरीकों से कोशिश की और असफल रहा हमें उन सच्चाईयों का सामना करना ही है जो हमारे हाथों में है हमने उसे उसके वचन में देखा है हम उसे खुद को प्रमानित करते हुए देखते हैं हम यह जानते हैं कि वो कल आज और युगानी युग एकसा है क्या यह सही है तब मैं आज सुबह यहाँ न केवल इस सबाझ से बात कर रहा हूं क्योंकि मैं केवल 600-600-700 लोगों से ही बात कर रहा हूं हो सकता है लेकिन मैं इस टेप पर लाखो लोगों से बात कर रहा हूं जो संसार भर में जाएं गे देखा वो आपके हाथों में है टेबिस्टल में जहां भी आप हैं आप जानते हैं कि ये सच है यदि आप नहीं जानते हैं तो आप अंधे हैं आप वचन को नहीं देख सकते हैं और वह आपके हाथों में है अब आप उसके साथ क्या करने जा रहे हैं पिलातुस ने उससे पीछा छोड़ाने की कोशिश की लेकिन हमें सच्चाए का सामना करना होगा पिलातुस को इसका सामना करना पड़ा था वो जानता था उसने सुना था तो ठीक है आप कहते हैं मैंने कभी भी इससे नहीं देखा आपने इससे किसी भी तरह से सुना है आप इससे अब भी सुन रहे हैं देखा वो चाता था कि इससे उसके लिए एक चिन चमतकार को करे या एक तरकीब को चले लेकिन वो तरकीबों को नहीं चला रहा था वो केवल वही कर रहा था जिसा परमिशन ने उसे करने के लिए कहा था आपने सुना है विश्वास सुनने से आता है आपके पास विश्वास है और पीछा छुडाने के लिए जिससे इसे आप अपने हातों से दूर करें लेकिन उसे किसी भी तरह से सच्चाय का सामना करना होगा उसने किया और सो वैसे ही हमें सच्चाय का सामना करना होगा वह पूरी तरह से पैचाना गया है सोचो आपके हातों में एक मनुश्य का लहू है मनुश्य को यह देखना होगा कि उसके हातों पर किसी अन्य मनुश्य का लहू है एक हवाई जाज को देखो एक पाइलिट जो विमान से बाहर जब वो उस विमान को चराता है तो वह उसके हर उपकरण की जाज करता है क्यों उसके हाथों पर किसी का लहू होता है हर कहीं छोटा बड़ा यंत्र जिसे जाचा जा सकता है वो इसकी जाज करता है जब वह बाहर निकल कर और विमान को इधर उधर गुमाता है तो वह मोटर को गुमाता है उस इंजिन को और यह देखता है कि यह गरम हुआ है और इस पर सभी तरह की दबाओ को डालता है यह देखने के लिए कि विस्पोट होगा यदि यह दबाओ को डालने में सक्षम हो जाएगा या जहाज के पंकों को भी चलाता है उस परयाप्त हवा से जो से जमीन से उपर लेकर जाता है आप खड़े होंगे आप में से बहुत से लोग एक विमान में या उसमें बैठे होंगे और लगबख पूरा विमान जमीन से उपर उठता है वो उसका सब कुछ दे देता है जो उसके पास है यह देखने के लिए कि क्या कोई चीज रेखा से बाहर है यदि ऐसा है तो यह अलग होकर और बाहर निकल जाएगा लेकिन वो इसे फिर से जासता है यदि उसे वहां कुछ शण के लिए रुखना पड़ता है जब तक वो इसकी फिर से जाच नहीं कर लेता और यदि वो इसे कुछ समय के लिए रोकते भी है तो वो इसे फिर से जासता है किस तरह से कलिसया को इसे फिर से और फिर से और फिर से जाँच करनी चाहिए? हम उसके आगमन के लिए प्रतिक्षा कर रहे हैं, हम जागरित हो रहे हैं, हम उड़ने के लिए प्रतिक्षा कर रहे हैं. हम इसे अच्छी तरीके से वचन के साथ जाचें ना कि किसी ने क्या कहा उसके साथ सुन श्चित करें कि आप खुद को जानते हैं मसी के साथ एक व्यक्तिकत अनुवो के रूप में इसे फिर से और फिर से और फिर से जाचें क्यों उसके पास उसके हाथों पर मनुश्य का लहू है उसे अच्छी तरह से जाचना है एक ओपरेशन से पहले एक डॉक्टर के बारे में क्या है हमारे पास आज सुबह यहां पर कुछ डॉक्टर बैठे हुए है ध्यान दें कि एक डॉक्टर आपरेशन करने से पहले वो क्या करता है वो एक एक स्रे को चाता है वो लहू की जाच करना चाता है वो हर एक आउजार की जाच करता है वो उन्हें अच्छी तरह से उबालता है यह देखने के लिए कि उस पर कोई किटानू तो नहीं है वो सब कुछ करता है वो बार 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 और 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 आपके बारे में क्या आपके बारे में क्या जो पापी है आपने इसके बारे में क्या मैसुश किया अपने हातों पर एक मनुश्य के लहू का होना जिम्मेदारी एक पाइलट की तरह और वह जाश करता है डॉक्टर और वह जाश करता है और कई और भी हैं बहुत से विज्ञानिक जब आपके अपने हातों पर एक मनुश्य का लहू होता है तो आप क्या करेंगे जब कोई न्यायधीश सजा सुनाने जा रहा है तो देखें कि वह उन किताबों को कैसे पढ़ता है बार बार और बार और बार और और बार और और बार वो हरे छोटी से छोटी चीज को जिसे वह देख सकता है इससे पहले कि वह सजा को सुनाए क्योंकि इसके हातों पर एक मनश्य का लहू होता है वहाँ पर इसके न्याय करने के लिए कुछ तो होना चाहिए समझे हमारे बारे में क्या है जब हम देखते हैं यह पूरी तरह से पैचाना गया है कि वो कल, आज और युगानी जूग एक सा है वो यहां पर है, वो हमारे हातों में है वो हमारे हातों में है, वो आपके हातों में है आप उसके साथ क्या करने जा रहे हैं मैं इस एशु के साथ क्या करूँ जो अभी शिक्त मसी है यह क्या करता है आप इसे कैसे जानते हैं कि ये वो ही है इस दिन की प्रतिक्या जिस दिन में हम रह रहे हैं वहाँ इसके लिए बहुत से बचन बताते हैं इसलिए इसमें के बहुत से इन भागों को पूरा होना है इस अंतिम दिन के अंतिम भाग को यहां कुछ तो बाते निर्धारित की गई है और इसे होना चाहिए यह यहां पर है यह क्या है वही अभिशिक्त मसीहा अभिशिक्त वचन आप इसके साथ क्या करने जा रहे हैं क्या आप इसे संस्था को बेचने जा रहे हैं अब पिलातुस ने क्या किया पिलातुस ने अपने हाथों से उसे धोने की कोशिश की यह कहते हुए पहला काम जो पिलातुस ने किया था उसने अपने हाथ साप करने की कोशिश की हातों को धोकर या कहकर ओह वो सही है वो पूरी तरह से ठीक है देखा आप कहते हैं ओह बेचारा पिलातुस पिलातुस क्या उसमें से बहुत उसे सही ठहराते हैं नहीं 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 वो उसके हातों में था उसने संदेश को सुना था उसने वचन को देखा था और वह उसके हाथों में था और वैसे ही वो आपके हाथों में है ये सई है उसने क्या किया उसने कहने की कोशिश की ओ ठीक है वो एक भला मनुश्य है मैं इसमें कोई दोश नहीं पाता हूँ यह यह ऐसा है तो आज बहुतों के पास जवाब है ओ वचन में कुछ भी गलत नहीं है मुझे लगता है कि यह ठीक है बैबल बिलकुल सही है लेकिन हम कलीसिया पर विश्वास करते हैं हमारा संप्रदाय इसके साथ सेमत नहीं है समझे देखा कुछ वर्ग के लोग उससे अपने हाथ धोने की कोशिश करते हैं मैं वचन में कोई दोश नहीं पाता हूँ यह प्रिणितों के लिए उनके दिन के लिए ठीक था लेकिन हम दूसरे दिन में रहते हैं हम प्रिणितों के दिन में नहीं जीते हैं सो इसलिए मुझे ऐसा नहीं करना है जैसे प्रिणितों ने किया था मुझे उस तरह से बप्तिस्मा नहीं करना है जिस तरह से उन्हों नहीं लिया था मैं दूसरे दिन में रहता हूँ मेरे पास वे चीज़े नहीं है जो उनके पास थी मैं दूसरे दिन में रहता हूँ पवित्रा आत्मा के वल उस जुंड के लिए ही दिया गया था इब्रानियो 13.8 उसे फिर से आपके हातों में वापस रख देता है भागना नहीं है वो पूरी तरह से प्रमानित हुआ है वह कल आज और युगानी युग एक सा है आपके पास कोई बचना नहीं है आप उससे लांग कर किसी और युग में नहीं जा सकते इब्रानियो 13.8 आपके विचारों को दोशी ठहराता है और ठीक आपके हातों में उसे फिर से रख देता है देखो आप कहते हैं लेकिन मैं नहीं जानता ठीक है तुम किस के लिए सुन रहे हो पिला तो उस एक पागान मुर्ती पुजक था उसकी पत्नी एक पागान मुर्ती पुजक थी लेकिन परमिशर इसे धर्मी ठहराने के लिए उस महिला को वहां भेजा और कहा तुमारे पास कुछ भी नहीं है जिससे कि तुम इस धर्मी व्यक्ती के साथ कुछ करो उसने कहा मुझे इस दिन को सहन करना पड़ा क्रम में सुबह थी रात हो गई थी और एक 24 घंटे को दिन माना जाता है मैं आज रात को कुछ सवपने से गुजरी हूँ उस धर्मी मनुष्य के लिए तुमारे पास कुछ भी नहीं है जिससे कि तुम उस व्यक्ती के साथ कुछ करो अब उसने कहा ठीक है तो फिर यदि ऐसा है तो मैं उसे अपने हातों से धो दूँगा लेकिन वह ऐसा नहीं कर सका न तो आप कर सकते हैं एक बार सत्य को सुनने के बाद आपको इसे स्विकार करना होगा या अस्विकार करना होगा कोई रास्ता नहीं हाँ शरीमान आपको इसे करना होगा प्रभु की चेतावनिया यहोदियों ने चिल्ला कर कहा उसका लहू हम पर होने दो क्योंकि हम हमारे याजकों पर हमारे संप्रताय के सिद्धान पर विश्वास करेंगे इससे पहले कि हम उस पर विश्वास करें आप यहाँ पर हो आज आप वर्गों को देखते हैं लेकिन सभी को परमिश्टर के सवाल का सामना करना ही होगा आपको यह सब करना ही है किसी भी तरह पागान, मुर्ती, पूजक या आप जो भी हो सकते हैं अविश्वासी, मेथोडिस, बेप्टिस, पेस्पिडेरियन, गुनगुने ठंडे, गरम और जो कुछ भी आप हो सकते हैं आपको बिल्कुल उसी तरह से सवाल का सामना करना पड़ेगा, आप चाहें या ना चाहें, यह आपके हातों में है, बिल्कुल ऐसा ही है फिर ऐसे लोग हैं जो इस सवाल से बचने के लिए पिलातुस की अन्य योजना को आजमाते हैं, उसे किसी अन्य केसर के पास भेजते हैं, देखा पिलातुस ने कहा, अब एक मेट रुकना, मैं इसके साथ कुछ लेना देना नहीं रखना चाहता मैं, मैं, वो एक धर्मी मनशे है, मैं इसके साथ कुछ लेना देना नहीं रखना चाहता ओ, मैं विश्वास करता हूँ कि मैंने जो सुना है, मैंने कभी उसे चमतकार करते हुए नहीं देखा है, लेकिन उसके लिए बहुत सारे गवाह है, मैं विश्वास करता हूँ कि वो एक धर्मी मनुश्य है, वो एक भला पुरुश है देखो, लेकिन मैं अपने लिए इसके साथ कुछ लेना देना नहीं रखना चाहता, मैं केवल, मैं बस अपने हाथों को उससे धोता हूँ मेरे लिए थोड़ा पानी लाओ, आप सब मेरे याँ गवाह हो, हाँ, लेकिन परमिश्वर भी गवाई को दे रहा था वह उसके हाथों में था और वैसे ही वह आपके हाथों में है, देखें आप, आप जानते हैं कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, समझें, नकेवल आप, बलकि यह टेप वह आपके हाथों में हैं, आप उसके साथ क्या करने जा रहे हैं, इस एशो का जो मसी कहलाता है, मसी एक अभिशिक्त शब्द है, देखा आप इसके साथ क्या करने जा रहे हैं, ये इस घड़ी का संदेश है, वो दिन यहाँ पर है, जो पूरी तरह से बाइबल और परमिशर के द्वारा साबित हुआ है आप इसके साथ क्या करने जा रहे हैं, अब आप इस सवाल से कैसे बचेंगे, आप इसके साथ कैसे बच निकलेंगे, वो आपके हातों में है और उस सवाल का मामला आपके लिए एक मामूली सी बात होगी बले ही सेवक या आप जो भी होने दो, वे यहुदी याजक थे और रब्बी, शिशक, पवित्र मनुष्य, लेकिन वो उसी तरह से उनके हातों में था वो वचन था, वो उस दिन के लिए परमिशर का सवाल था और वो इसे देखने में विफल रहे केवल चुने हो ने इसे देखा, वे जिनों ने इसे विश्वास किया था अब सभी को इस सवाल का सामना करना ही होगा, हर युग में हर बार ऐसा ही रहा है हवा और आदम के युग में से होते हुए, आगे नुग के युग में से होते हुए, आगे डानियल और बेल्चेशर और नबुक दिशनर के समय में आगे मसी के समय में, आगे इस घड़ी में, जिसमें हम रह रहे हैं, यह उसी तरह से रहा है बचन का सवाल सामने आया है, नहीं उनकी संस्था या संप्रदाय नहीं, संस्था नहीं लेकिन वचन का सवाल उन बातों के विरोध रहा है फिर जो लोग पिलाटूस की दूसरी योजना को आजमाते हैं, उससे पीछा छुडाने के लिए, उसे किसी और पर डालने के द्वारा पिलाटूस ने कहा, अब आप जानते हो क्या, मैं बस उससे अपने हाथ को निकाल दूँगा, मैं बस उससे इस पानी से अपने हाथ को धोलूँगा सो मैं बस मुझे उसके साथ कुछ तो करना है, सो मैं क्या करूँगा मैं उसे बिशप के पास उस मुख्याले में भेज दूँगा, जी हाँ, यही है जो आज में करने की कोशिश करते हैं, समझे? उन्होंने उसे एक केसर के पास भेजा, इससे वो पिलातुस के हाथ से नहीं छूट गया, वो किसी के हाथों से भी नहीं छूटा इसने क्या किया? इसने उस पर पलट वार किया, यह विक्तिकत के लिए वापिस आता है आप कहते हैं, ठीक है, मैं करूँगा, मैं ऐसा करूँगा, मैं ऐसे स्विकार करूँगा, यदि मेरी संप्रदाय इसे स्विकार कर लेगी, आपकी संप्रदाय कलिसिया परिशद में है, जो दोशी है वे भला इसे कैसे ग्रहन करेंगे, यह ठीक वापस तुम पर पलट वार करता है, यह ऐसा नहीं है, कि आपकी संप्रदाय क्या कहती है, यह ऐसा है कि तुम क्या कहते हो उन्होंने इसे अस्विकार कर दिया है, अब आप इसके साथ क्या करने जा रहे हैं, यही वो अगली बात है, समझे इससे वो आपके हाथ से छूट नहीं जाएगा, वो पूरी तरह से प्रमनित हुआ है, वो पूरी तरह से पहचाना गया है, जो इस समय का वचन है इस समय की प्रतिग्या है, लूथर के समय की प्रतिग्या नहीं, यह उस समय के लिए था, यह सुधारक के युग में का वो वचन था, जैसा कि आप सभी ने साथ मोहरों के बारे में सुना है जब सुधारकों के युग निकल गए, वो पशु के चेरे जैसा मनुष्य संगठन जारी किया गया था, लेकिन यह उकाप का चेरा है, जो पशु आज की चुनोती देने के लिए गया था, और यह कहने की हिमत कौन करेगा, कि वो परमिशर का प्रेणित वचन नहीं था, जब उसने इसे यहां पहले ही बताया, और उस और एरिजोना में भेजा, और इसे ठीक यहां वापस लाया, यहां तक कि यह विज्ञान और बाकी सभी लोगों के भी साथ, और उसी प्रकार सावि यह किताब पहले से ही खुली हुई है, यह सही बात है, बस साती महर का इंतजार है, मसी के आगमन की पैचान हो जाए, तो ठीक है, वो तुमारे हाथ में है, आपको उसके साथ कुछ तो करना है, उससे पीछे मत हटो, जी हां शरिमान, इस शरिणी में मैं कहना चाहूंगा, उसे किसी और पर मत डालो, यदि मेरा संप्रदा है, इसे स्विकार करता है भाई ब्रेणम, मैं इसे स्विकार करूँगा, लेकिन आप देखो, मेरी मां इस कलिस्या से संबंदित थी, वो अपने युग में रही थी, वो तुम नहीं थे, ये अब तुम हो, देखो, उससे क्या बाहर आना था, उससे क्या होना था, तुमारे बारे में क्या है, तो ठीक है, देखो, आप कहते हैं, मेरी मां एक पेंटिकोस्टल थी, उसने ऐसा वैसा किया था, वो संगठन से बाहर आई, लेकिन मैं अब आप से बात करना चाह रहा हूँ, तुमारे बारे में क्या है, समझे? इस शिरणी में हम कई शिक्षित लोगों को देखते हैं, अब मैं जानता हूँ की मैं यहाँ भावनाव को ठेश पहुचाने जा रहा हूँ, लेकिन मैं इससे जानमज्कर नहीं कर रहा हूँ, यदे मैं करता हूं तो मुझे वेदी पर होना चाहिए, पच्चताब करते हुए मैं इसे इश्वरी प्रेम में कह रहा हूँ, एशु जब वो वहाँ पर खड़ा था और वो फरीसी कहता तुम तुमारे पिता शैतान से हो तुम उसके कामों को करते हो फिर भी उसने क्रूस पर शांती और उनके लिए दया के लिए कहा जिसने उसे क्रूस पर चड़ाया देखो वो उनके उपर क्रोधित नहीं था उसने कहा तुम सर्व के वंशो देखा समझे हर एक चीज उसने उने हर एक चीज से ब्रश्कित किया जो वो कर सकता था देखो और फिर उनके लिए क्रूस पर प्रातना की देखा यह ऐसा नहीं था जिसे वो करना चाहता था यह ऐसा नहीं था लेकिन उन्हें गल्ती को दिखाना था जिसे वे कर रहे थे और मैं आज यही बात को कह रहा हूँ इस शिरनी के लोग किसी और की गले पर थमाते हुए यह ऐसा ही कुछ सेना में हम ऐसा कहते हैं किसी और की गले पर थमाते हुए हम इसे किसी और पर डालने की कोशिश कर रहे हैं जैसे आदम और हवा ने किया हवा ने कोशिश की आदम ने कहा वो इस्तरी जिसे आपने मुझे दिया और उसके लिए यह कोई भाना नहीं था देखा इस्तरी ने कहा सरप ने मुझे गुमरा किया वो वही वो एक था जो मेरे साथ यौन सम्मन्द रखता था उसने मुझे बहकाया उसी ने ऐसा किया इस बात ने इसे बिल्कुल भी दूर नहीं रखा उन्हें ठीक न्याय के लिए जाना पड़ा वैसे ही जी हां श्रीमान तो ठीक है वे इसे दूसरे पर नहीं छोड़ सकते एक यह नहीं कह सकते यदि मेरा संप्रदाय इसे विश्वास करेगा मैं भी करता हूँ लेकिन मैं संप्रदाय में रहा हूँ इसके साथ इसका कोई लेना देना नहीं है यहुदियों के पास भी यही बात थी वैसे ही तुम करते हो करते हैं लाउ श्योण दग्छ हुदियों झाल झाल